Hello friends, welcome back to asset builder YouTube channel. और आज के इस वीडियो में हम PAYTM BUYBACK के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पे paytm ने अपना buyback अनाउंस किया है। एक बार मैं इसको जूम करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे थर्टीन ऑफ दिसंबर को मीटिंग रखी है कि जिसके अंदर buyback के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो कंपनी अपना buyback क्यों ला रही है उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि क्या यहाँ पे हमारे लिए कोई मौका बन रहा है या फिर कंपनी ने एक बॉटम बनाया है इसीलिए यहाँ पे buyback आ रहा है। तो ये सारा जो कन्फ्यूजन है उसको एक बार हम समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम कंपनी का आईपीओ की डिटेल देख लेते हैं। तो कंपनी अपना आईपीओ लाई थी लास्ट ईयर 21 के अंदर नवंबर में। तो उस टाइम पे कंपनी ने लगभग 18,300 करोड़ रुपीस रेज किए थे, जिसमें से 10,000 करोड़ रुपीस ऑफर फॉर सेल था, मतलब कि प्रमोटर अपना पार्ट लेके निकल गए थे और बाकी के जो 8,300 करोड़ थे वो कंपनी के अंदर आए थे। अगर हम थोड़ा सा डिटेल में देखेंगे तो पता चलेगा कि कंपनी ने जो कमिटमेंट किया था उसमें से अपनी बिजनेस के लिए 4,300 करोड़ रुपीस यूज करने वाली थी और बाकी के जो 2,000 करोड़ रुपीस है वो investing in new business initiative, मतलब कि कुछ नया अगर इनिशिएटिव लेना है तो उसमें यूज करने वाले थे और बाकी के जो पैसे है वो जनरल कॉर्पोरेट पर्पज में यूज होने वाले। तो एक साल में ऐसा तो क्या हुआ कि ये सारे पैसे वैसे के वैसे ही पड़े रहे और कोई भी यूज नहीं हुआ। तो एक बार हम कंपनी की बैलेंस शीट देख लेते हैं। तो कंपनी ने ये जो पैसे रेज किए थे वो किए थे नवंबर 2021। तो यहाँ पे ऑब्वियसली मार्च 2021 की बैलेंस शीट में वो पैसे नहीं आएंगे और वो सारे पैसे आपको दिखाई देंगे मार्च 2022 में। तो यहाँ पे 8,300 करोड़ जो एडिशनल आए थे, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे 9,400 करोड़ है, उसमें अगर आप 700 ऐड करेंगे तो यहाँ पे 16,300 आएंगे। तो बाकी के 1000 करोड़ कहाँ गए? तो ये जो 1000 करोड़ है वो कंपनी का लॉस था, तो इसीलिए यहाँ पे ये सारे पैसे दिखाई नहीं दे रहे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 1560 करोड़ का लॉस था। तो इसीलिए यहाँ बैलेंस शीट में 15,000 करोड़ होने चाहिए रिजर्व्स में, उसकी जगह ओनली 13,600 करोड़ ही है। नेक्स्ट ईयर भी देखें तो कंपनी का रिजर्व्स कंटिन्यूसली डाउन गया है, मतलब कि इन्वेस्टरों ने जो पैसे डाले थे 8,300 करोड़, तो वो सारे पैसे यहाँ पे लॉस के तौर पे चले गए हैं। तो अभी हम देखेंगे कि कंपनी के पास तो बाकी के पैसे कहाँ पे पड़े। तो यहाँ पे एक बार आप लाइबिलिटी में अदर एसेट में जाएंगे तो आपको यहाँ पे कैश इक्विवेलेंट मिल जाएगा। तो यहाँ पे कंपनी के पास जो 4,800 करोड़ के कैश इक्विवेलेंट थे आफ्टर आईपीओ, उसमें से कोई भी पैसा यूज नहीं हुआ और वैसे का वैसा 4,700 करोड़ रुपीस पड़े रहे। तो यहाँ पे जो buyback का साइज रह सकता है वो ऑलमोस्ट 4,000 करोड़ का रह सकता है। और यहाँ पे कंपनी का अभी जो शेयर प्राइस है 544 के आसपास चल रहा है, आफ्टर एक जंप 5% का एक जंप आया आज, उसके बाद इसका शेयर प्राइस 544 चल रहा है। तो हो सकता है कि कंपनी का जो आईपीओ है 700 की प्राइस पे आ सकता है। ठीक है, अब कंपनी का यहाँ पे लॉजिक क्या हो सकता है, जो कंपनी ने आईपीओ लाया था वो 2115 की प्राइस पे लाए थे। तो यहाँ से लेके अगर हम नीचे तक देखें तो लगभग लगभग कंपनी का शेयर प्राइस जो सेवेंटी परसेंट डाउन है, ठीक है। हाल का प्राइस 544 है, लेकिन यहाँ पे हम कंसिडर करते हैं 500 क्योंकि ये buyback अनाउंस होने के बाद थोड़ा सा जंप आया है। तो यहाँ से कंपनी अगर मान लेते हैं कि 700 का भी यहाँ से प्रीमियम देती है तो, तो अगर मान लेते हैं कि कंपनी यहाँ पे 40 परसेंट का प्रीमियम देती है। यहाँ पे सीधी सी बात है कि जब भी आईपीओ लाए तब 8,300 करोड़ रुपीस रेज किए थे। सेम शेयर्स रिटर्न करने के लिए कंपनी को यहाँ पे ओनली 4,000 करोड़ की रिक्वायरमेंट होगी या फिर उससे भी कम मनी की रिक्वायरमेंट होगी, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी शेयर प्राइस डाउन हो चुका है। तो यहाँ पे एक थॉट प्रोसेस हो सकता है। तो यहाँ पे सीधा सीधा मतलब ये है कि कंपनी ने जो आईपीओ से पैसे रेज किए थे वही पैसे आपको वापस दे रहे सेम प्राइस पे। तो यहाँ पे one type of short selling हो गया, मतलब कि आपने कोई चीज़ यहाँ पे शॉर्ट की 2115 पे, मतलब कि यहाँ पे आईपीओ ला के पैसे रेज किए और पब्लिक ने यहाँ पे ये चीज़ बाय की twenty one hundred fifteen rupees पे। अब लोग वापस अपना जो शेयर है वो कंपनी को वापस कर देंगे अराउंड सेवन हंड्रेड रुपीज़। तो यहाँ पे मेरा एजम्पशन है कि जो buyback प्राइस है वो सेवन हंड्रेड रहेगा, लेकिन इसकी कोई गारंटी नहीं है। अभी हम एक बार इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न पे नज़र डाल लेते हैं। तो यहाँ पे कोई गड़बड़ तो नहीं है, तो वो देखने के लिए मैंने एक बार इसको एक्सपांड किया तो पता चल रहा है कि यहाँ पे पहले जो शेयर होल्डिंग है वो पब्लिक में जो दिखा रहा था वही शेयर होल्डिंग अभी सिमिलरली एफ I में दिखा रहा, मतलब कि यहाँ पे शेयर होल्डिंग में तो कोई गड़बड़ नहीं है। करंटली जो लोगों के पास शेयर होल्डिंग है अराउंड एट परसेंट के आसपास है, क्योंकि यहाँ पे 8.9 परसेंट और 4.7 परसेंट बिग हैंड्स में है, ठीक है। और बाकी का जो शेयर होल्डिंग है वो एफ I S के पास है। तो हो सकता है कि यहाँ पे कोई बिजनेस अपॉर्चुनिटी हो और शेयर प्राइस ऊपर ले जाने के लिए यहाँ पे buyback लाए हो। तो एक बार अगर हम चार्ट पैटर्न निकाल ले तो यहाँ पे पता चलता है यहाँ पे एक सपोर्ट लिया था इस लेवल पे और इस लेवल, तो यहाँ पे करंटली जो कंपनी की शेयर प्राइस ट्रेड कर रही है वो भी इसी लेवल पे ट्रेड कर रही है। अब यहाँ पे एक चार्ट पैटर्न भी बना है कप विथ हैंडल, तो यहाँ से जो टारगेट निकल के आता है वो लगभग लगभग 650 के आसपास बन के आता है, जो कि हंड्रेड रुपीज का अप प्राइस है यहाँ से। तो यहाँ पे क्या buyback को देख के हमें इस शेयर में पोजीशन लेनी चाहिए कि नहीं, तो मेरा यहाँ पे क्लियरली ना है, क्योंकि यहाँ पे मैनेजमेंट ने कुछ डिसीजन ऐसे लिए कि जो एब्सोल्युटली नहीं लेने चाहिए, जो कि इन्वेस्टर के फेवर में नहीं है। जिस जिसमें सबसे पहला रीजन है कि कंपनी ने यहाँ पे टेन थाउजेंड करोड़ का ऑफर फॉर सेल किया है। जब आईपीओ आया तब प्रमोटर ने टेन थाउजेंड करोड़ रुपीस का ऑफर फॉर सेल किया है। तो इसमें क्लियरली मतलब है कि जो प्रमोटर है वो यहाँ पे पैसे लेके भाग रहे हैं। दूसरा रीजन है कि जब लास्ट जब दो क्वार्टर पहले रिजल्ट आए तब हमने देखा कि काफी सारे प्रमोटर ने यहाँ पे बहुत ही बड़ा ईसॉप्स इश्यू किए थे। तो इसका मतलब ये है कि क्लियरली कंपनी का जो पैसा है वो ईसॉप्स के जरिए इन लोगों ने अपने नाम कर लिया। अब ये तीसरी इवेंट है कि जिसमें buyback लाके ये लोग कंपनी की शेयर प्राइस ऊपर ले जाना चाहते हैं। अब यहाँ पे buyback में भी हो सकता है कि जो बड़े इन्वेस्टर है उसके प्रेशर में आके ले जा रहे हैं, क्योंकि इसकी जो शेयर प्राइस है वो कंटिन्यूसली डाउन ट्रेंड में है और कंपनी का बिजनेस मॉडल है वो कहीं ना कहीं क्वेश्चन मार्क पे आ गया है। कुछ लोगों का मानना है कि कंपनी जो है लेंडिंग सेक्टर में जा सकती है और यहाँ पे पर्सनल लोन में ग्रोथ आने की वजह से यहाँ पे कंपनी का बिजनेस है वो अच्छा हो सकता है। 2023 में एक कंपनी एक कंपनी ब्रेक इवन पे आ जाएगी एबिटा में, मतलब कि अभी प्रॉफिट तो नहीं आएगा लेकिन यहाँ पे जो एबिटा है वो जीरो होएगा। तो इसका मतलब ये है कि कंपनी ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी जनरेट नहीं कर रही है और फ्यूचर इसका क्या है हमें नहीं पता है। तो यहाँ पे कोई भी बिजनेस नज़र नहीं आता कि किस तरह से रिटेल को लोन देंगे और किस तरह से प्रॉफिटेबल रहेंगे। तो मैं तो यहाँ पे क्लियर कट paytm में कभी भी इन्वेस्ट नहीं करूंगा, क्योंकि यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन मार्क आ जाता है प्रमोटर की मेंटालिटी पे। यहाँ पे प्रमोटर क्लियरली पब्लिक से पैसा लेके पैसा कमाना चाहते हैं। तो मैं कभी भी इस तरह की कंपनी में इन्वेस्ट नहीं करूंगा कि जिसमें प्रमोटर की जो नीयत है उसके अंदर खोट हो। तो इस वीडियो में बस इतना ही था। आपको कुछ और चीज़ लगती है तो फिर आप मुझे comment करके बता सकते हैं। आशा करता हूँ कि छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद।